नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आप सबका आपके अपने चैनल ratinfoways में। दोस्तों कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। आज मैं आपके लिए जानकारी लेकर आई हूँ Nagpur Amritsar AC superfast express train के बारे में। लेकिन उससे पहले अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन बटन पर क्लिक ज़रूर करें। और अगर आप चाहते हैं कि मैं आपकी कोई पसंद की वीडियो बनाऊं तो मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएं। दोस्तों यह ट्रेन Nagpur Junction से Amritsar Junction तक चलती है। इस ट्रेन का नंबर है बाईस एक सौ पच्चीस। ये ट्रेन सत्ताईस घंटे पंद्रह मिनट में अपनी दूरी कवर करती है। टोटल दूरी जो ये ट्रेन कवर करती है वो है पंद्रह सौ इक्यालीस किलोमीटर और इस ट्रेन की एवरेज स्पीड है छप्पन किलोमीटर पर आवर और इसके तकरीबन ग्यारह स्टेशन हैं। अब बात करते हैं इसके टिकट किराए की। इसमें first AC, second AC, third AC के डिब्बे अवेलेबल हैं। फर्स्ट एसी का किराया है इक्यालीस सौ पैंसठ रुपये, सेकंड एसी का किराया है चौबीस सौ पच्चीस रुपये, थर्ड एसी का किराया है सोलह सौ सत्तर रुपये। यह अपडेटेड किराया नहीं है दोस्तों। अपडेटेड किराया जानने के लिए आप किसी भी रेलवे की वेबसाइट पर जाकर एक बार ज़रूर कंफर्म कर लें। चलिए दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और बात करते हैं इसके टाइम टेबल और इसके स्टेशनों के बारे में। यह ट्रेन Nagpur Junction से हर रविवार को शाम के पाँच बजकर पचास मिनट पर छः नंबर प्लेटफॉर्म से रवाना होती है। अगला इसका स्टेशन आता है भोपाल Junction, जहां पर यह रात के बारह बजकर पच्चीस मिनट पर पहुंचती है और दस मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। अगला इसका स्टेशन आता है Jhansi Junction, जहां पर यह सुबह के पाँच बजकर पचास मिनट पर पहुंचती है और दस मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। इसका अगला स्टेशन आता है Gwalior Junction, जहां पर यह सुबह के सात बजकर बीस मिनट पर पहुंचती है और पाँच मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। अगला इसका स्टेशन आता है Agra Cantt, जहां पर यह सुबह के नौ बजकर पंद्रह मिनट पर पहुंचती है और पाँच मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। इसका अगला स्टेशन आता है न्यू दिल्ली, जहां पर यह दोपहर के एक बजकर पैंतीस मिनट पर पहुंचती है और इसका यहां पर बीस मिनट का स्टॉप है। अगला इसका स्टेशन आता है दोस्तों Ambala Cantt Junction, जहां पर ये शाम के चार बजकर उनचास मिनट पर पहुंचती है और इसका यहाँ पर पाँच मिनट का स्टॉप है। अगला इसका स्टेशन आता है Ludhiana Junction, जहां पर ये शाम के छः बजकर पच्चीस मिनट पर पहुंचती है और इसका यहाँ पर एक मिनट का स्टॉप है। अगला इसका स्टेशन आता है जलंधर सिटी Junction, जहां पर ये शाम के सात बजकर पच्चीस मिनट पर पहुंचती है और पाँच मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। सेकंड लास्ट इसका स्टेशन आता है Beas Junction, जहां पर ये रात के आठ बजकर तेरह मिनट पर पहुंचती है और दो मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। इसके बाद ये अपने आखिरी स्टेशन Amritsar Junction पर पहुंचती है रात के नौ बजकर पाँच मिनट पर और चार या पाँच नंबर प्लेटफॉर्म पर जाकर अपनी यात्रा समाप्त कर लेती है। इसी के साथ इस ट्रेन की वीडियो की जानकारी समाप्त होती है दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें और सुरक्षित रहें। धन्यवाद दोस्तों।